Hello everyone, Civilstap Himachal is launching its eighth batch for HPAS 2022 and this is again going to be a very comprehensive batch जिसमें हमने prelims, mains, answer writing, current affair, personality development इन सारे ही प्रोग्राम्स को इस पर्टिकुलर बैच के साथ क्लब किया है, जैसा कि हमारे बाकी के साथ बैचेस के साथ अप्रोच थी। तो ये टोटली ऑनलाइन बैच है, इंग्लिश मीडियम में है, ताकि आप घर बैठे एचएस एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं। The fee is the fee is very very affordable और इसी के अंदर, इस पर्टिकुलर बैच के अंदर हमने नोट्स आपको देने हैं ताकि आप लोगों का नोट्स मेकिंग में कम टाइम खराब हो और मोस्टली आप अंडरस्टैंडिंग डेवलप करो, क्योंकि ये एग्जामिनेशन ऐसे एग्जाम है जिसमें हमें एक मैच्योर अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने की आवश्यकता होती है। इसमें जैसे इंजीनियरिंग है या जैसे हमारे बाकी के स्ट्रीम है, मेडिकल है, जिसके अंदर हम केवल जो है रट रहे हैं, थोड़ा बहुत बेसिक अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करें, यहाँ पे वो अप्रोच नहीं चलती। हमने एक हॉलिस्टिक ऑर्गेनिकली लिंक्ड अप्रोच को फॉलो करना पड़ता है ताकि आप एक ब्यूरोक्रेटिक माइंडसेट से चीजों को देखना और समझना सीखें, क्योंकि ब्यूरोक्रेट का मतलब है you are suppose to offer solution to the problems which society, economy, political system is struggling. तो उन प्रॉब्लम्स को अगर आप देखोगे और उनका एक स्मार्ट सॉल्यूशन दोगे, उनका आप सॉल्यूशन कुछ इस तरह से है जो आउट ऑफ बॉक्स है, तो तब जाके आप जो है एक अच्छे ब्यूरोक्रेट इन फील्ड या इन सर्विसेज प्रूव होते हो। तो वो अप्रोच हमने अभी से ही शुरू करनी है जब हम लोग अपनी प्रिपरेशन को कर रहे हैं। ऑलराइट, तो ये प्रोग्राम बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है वे छात्र छात्राएं जिन्होंने अभी रिसेंटली ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करी है, क्योंकि आप देखेंगे कि over a period of time what we could observe is जो यंग सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी संख्या बढ़ रही है as compare to those candidate जिनका एक पर्टिकुलर एज लिमिट क्रॉस हो गया, डेट इज जो 28 29 क्रॉस कर गए हैं, वो वाले छात्र और छात्राएं अब घट गए हैं। ऑलराइट, तो जिन्होंने अभी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किया है उनके लिए काफी बेनिफिशियल बैच है, क्योंकि आप घर बैठे ही हिमाचल में अपनी तैयारी कर सकते हैं और क्वालिटी ड्रिवन है सारे ही कोर्सेज। दूसरा है जो लोग वर्किंग हैं, वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं और उनके पास टाइम की बहुत आ, कमी है और जो है 9 से 5 की नौकरी है, 10 से 6 की नौकरी है, तो उन लोगों को भी ये बैच सूट करता है, क्योंकि टोटली ऑनलाइन रिकॉर्डेड लेक्चर का कॉन्सेप्ट है जिनको आप कहीं पर बैठ के और कितनी भी बार इन लेक्चर्स को देख सकते हैं, किसी भी टाइम देख सकते हैं, कोई कंस्ट्रेंट नहीं है, किसी भी डिवाइस से देख सकते हैं, कोई कंस्ट्रेंट नहीं। तो इस तरह से कई सारी फ्लेक्सिबिलिटीज इस बैच के साथ है। हम आपको रेडीमेड बने हुए नोट्स देते हैं ताकि आपने चीजों को, कॉन्सेप्ट को समझना है, हाईलाइट करना है और उनको याद कर लेना है। तो इस तरह से हमने क्या करना है, आपको कन्वेंशनल वे में जहां क्लासेस के अंदर डिक्टेशन इन्वॉल्व है, डिक्टेशन में अगर आप देखेंगे 80% टाइम क्लासेस में अगर 3 घंटे की क्लास है तो तकरीबन सवा दो घंटे केवल प्योर डिक्टेशन में जाते हैं और मात्र आधे से आधे घंटे या 45 मिनट की कॉन्सेप्ट डिलीवरी होती है। तो उस चीज को हम जो है काफी ज्यादा नेगेट करते हैं इस प्रकार से मेथोडोलॉजी को, और हम बोलते हैं कि आप समझो और लिखो मत, हाईलाइट करो, आंसर राइटिंग में लिखने का प्रयास करो, क्लासेस में लिख के टाइम मत खराब करो। तो इस तरह से थोड़ी सी अप्रोच में ही चेंज किया है। ऑलराइट, एक बार मैं पूरी रूपरेखा इस बैच की बता देता हूं, एच एस एग्जामिनेशन की बता देता हूं, ताकि आपको पता चले कि किस प्रकार से एच एस एग्जामिनेशन आता है और हमने कैसे उसको अप्रोच करना है एक डिफरेंट मेथडोलॉजी से, जो रिजल्ट ओरिएंटेड है और रिजल्ट के साथ साथ ऐसे रिजल्ट जो टाइमली डिलीवर हो रहे हैं। देखो, एग्जाम पांच साल में भी क्लियर होता है, एग्जाम एक साल में भी क्लियर होता है। तो हमने देखना है कि हमने पांच साल में क्लियर करना है या वही टाइम हमने मैक्सिमम सर्विसेज में डालना है ताकि एक साल में सिलेक्शन हो और हम ज्यादा से ज्यादा सोशल सर्विसेज की तरफ को चले जाए। ऑलराइट, तो जैसे एच एस एग्जामिनेशन की मैं रूपरेखा एक बार आपको बता देता हूं कि एक प्रीलिम्स का एग्जाम है। इस प्रीलिम्स के एग्जाम में जो एक दिन का एग्जाम है, इसमें दो पेपर होते हैं। पहला पेपर को बोला जाता है जनरल स्टडीज। इस जनरल स्टडीज के अंदर मुख्य तौर पे तीन सब्जेक्ट आते हैं। एक है जनरल स्टडीज ही जिसको बोला जाता है, जिसको विस्तार में मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा। दूसरा है इस जनरल स्टडीज में करंट अफेयर होता है। इस जनरल स्टडीज के पेपर का एक पार्ट होता है Himachal Pradesh का ज्ञान, सामान्य ज्ञान, Himachal Pradesh Gk. ये मिला के एक पेपर होता है प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन के अंदर, जो अभी जैसे 26 तारीख को जो एग्जाम हुआ, 26 सितंबर को, वो इस प्रकार से लिया गया। इसी में जो पेपर टू होता है जिसको बोला जाता है एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड का मतलब है जैसे इस साल अगर आप जिन लोगों ने पेपर को दिया है तो आप उनसे पूछेंगे तो ये कठिन था एप्टीट्यूड टेस्ट। जीएस का पेपर भी कठिन था। कठिन का मतलब है अब पेपर रटे वाली साइड पे नहीं आता, अब पेपर एनालिटिकल हो गया है। एनालिटिकल का मतलब क्या है, एक तो एनालिटिकल है, दूसरा है पेपर अनएक्सपेक्टेड आ गया, ठीक है, और वो हर बार ही हो रहा है। लास्ट ईयर का पेपर भी हम देखेंगे थोड़ा सा आउट ऑफ ब्लू है, अनएक्सपेक्टेड है, इस साल भी अनएक्सपेक्टेड है। रीजन इज, जैसा कि मैंने आपको बताया, आप एक ब्यूरोक्रेट बनने वाले हैं और आपके पास जो चैलेंजेस है, जो प्रॉब्लम्स हैं, वो नई प्रॉब्लम्स हैं, डायनामिक सिनेरियोज हैं, हर डे नया चैलेंज है। तो you are suppose to be prepared with the unexpected things, क्योंकि आपने वहां पे एक आउट ऑफ बॉक्स सोल्यूशन देना है, आपने इनोवेटिव और नया सोल्यूशन देना है। तो उसी तहत पे हमने देखना है जब इस प्रकार के एग्जामिनेशन है तो जैसा ये एग्जाम का नेचर है वैसा ही आपके फील्ड का नेचर है, फील्ड ऑफ जॉब का नेचर है। तो इसलिए पेपर बहुत अनएक्सपेक्टेड आएंगे, हर साल अनएक्सपेक्टेड और टफ पेपर आएगा। उसका रीजन यही है कि आपकी सर्विसेज की डिमांड कुछ इस टाइप से है, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी, अब हम लोग जैसे आम आम लोगों की क्या बेसिक एक्सपेक्टेशन है कि हम गवर्नमेंट से एक्सपेक्ट करते हैं कि बिजली दिया जाए, पानी दिया जाए, रोड अच्छी मिले, टाइमली सर्विसेज की डिलीवरी हो। तो इन सबको डिलीवर करने के लिए पॉलिटिशियन और ब्यूरोक्रेट्स हमेशा तैनात रहते हैं। तो अगर वो इस कन्वेंशनल वे से चलेंगे तो वो आपको बेस्ट ऑफ द डिलीवरीज नहीं दे सकते। तो इसलिए इसको इतना कॉम्पिटिटिव रखा गया है ताकि best of the mind of services के अंदर जाए।
तो एनालिटिकल है पेपर, अनप्रिडिक्टेड है पेपर, डिफिकल्ट है पेपर, तो इसीलिए हमने इन सब का स्टैंडर्ड भी बढ़ाना पड़ेगा और हमें कुछ नई अप्रोच से इस पेपर को देखना है। दूसरी बात, सी सेट, सी सेट की फुल फॉर्म होती है civil services aptitude test. Civil services aptitude का क्या मतलब है? एक सिविल सर्वेंट का एप्टीट्यूड बहुत अच्छा होना चाहिए। देखो दो चीजें होती है, एक तो होता है एटीट्यूड, एटीट्यूड तो पॉजिटिव होना ही चाहिए, साथ में उसका एप्टीट्यूड का मतलब है एक सर्टेन पोटेंशियल होना चाहिए। तो अगर उसका एप्टीट्यूड अच्छा है, तीन एरियाज है जिनसे एप्टीट्यूड को नापा जा रहा है, एक है मैथमेटिक्स, एक है रीजनिंग, थर्ड होता है इंग्लिश। इस साल ये एप्टीट्यूड का पेपर बहुत टफ आया था कि गवर्नमेंट ने बोला है 200 में से 66 मार्क्स वाला व्यक्ति इसको पास कर सकता है, ठीक है, 33% है। लेकिन इस बार 33% लाना भी इतना मुश्किल हो गया इस एप्टीट्यूड के पेपर में कि बिना अच्छी तैयारी के, ना कि केवल तैयारी, अच्छी तैयारी के ये पेपर क्वालिफाई नहीं किया जा सकता और काफी बच्चों का नहीं हो रहा है। ठीक है, रीजन is कि सिविल सर्विसेज में एक मिनिमम रिक्वायर्ड एप्टीट्यूड अब इस प्रकार का है कि बेस्ट ऑफ the mind he services के अंदर जा पाएँगे। तो अगर हमने तैयारी करनी है तो हम, जो कि पहले हिमाचल में चलन था कि केवल प्रीलिम्स ओरिएंटेड तैयारी की जाती थी, मैंने कई सारे लेक्चर्स में भी बताया है, तकरीबन जैसे इस साल डेटा थोड़ा कम है, तकरीबन 40 से पचास हजार बच्चे हर साल फॉर्म को फिल कर रहे हैं, लेकिन प्रीलिम्स को क्वालिफाई करते हैं 550। पहले प्रीलिम्स थोड़ा सा आसान भी आता था, लेकिन पिछले दो सालों से प्रीलिम्स का जो नेचर है वो कठिन हो चुका है, इस प्रीलिम्स को क्वालिफाई करना मुश्किल हो गया। तो जो पहले एक अप्रोच थी कि केवल प्रीलिम्स पढ़ो, और यही अप्रोच 99% फॉलो करते हैं हिमाचल में, जिसकी वजह से रिजल्ट्स बहुत खराब हैं या डिलेड हैं। डिलेड का मतलब है कि 6-6 7-7 साल में जाके पेपर क्वालिफाई हो रहा है। ठीक है, तो हमने इस अप्रोच का फॉलो नहीं करना। दूसरी बात यह है प्रीलिम्स। मेंस एग्जामिनेशन के अंदर जो जनरल स्टडीज मैंने यहां पे बताया, उसी का एक्सटेंडेड स्वरूप, उसी का एक्सटेंडेड वर्जन यहां पे होता है जनरल स्टडीज, जिसके तीन पेपर होते हैं, जिनको आम भाषा में बोला जाता है GS one, two and three. Alright, उसके अलावा हमारा एक एस्से का पेपर होता है जिसके अंदर आपकी भाषा के ऊपर, चाहे इंग्लिश हो चाहे हिंदी हो, भाषा के ऊपर कमांड देखा जाता है, आपकी थॉट का स्ट्रक्चर देखा जाता है, आपकी इन डेप्थ कंटेंट की नॉलेज को देखा जाता है, आपकी जनरल अवेयरनेस को देखा जाता है और आपके वाइडर पर्सपेक्टिव को देखा जाता है। तो वो एस्से का पेपर है। फिर एक ऑप्शनल का पेपर है कि आपने कोई भी सब्जेक्ट अगर अपनी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा है, अन्यथा उसके अलावा कोई भी आप सब्जेक्ट लेते हैं तो आपका किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर कितना जबरदस्त कमांड है वो ऑप्शनल से पता चलेगा। तो इस तरह से प्रीलिम्स और मेंस बिल्कुल डिफरेंट है। प्रीलिम्स जहां एक तरफ ऑब्जेक्टिव है, मेंस वहां पे सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव का अर्थ है कि जैसे आपके यूनिवर्सिटीज के अंदर एग्जामिनेशन होते हैं जहां पे आपको तीन घंटे पेपर को लिखना पड़ता है, उसी प्रकार से सब्जेक्टिव पेपर होता है।
आमतौर पर मैं ये सारी बातें क्यों बता रहा हूं कि इस पूरी तैयारी से जुड़े हुए मिथ बहुत सारे हैं। मिथ का मतलब है जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं वो लोग नए तैयारी करने वाले छात्र छात्राओं को बहुत ज़्यादा मिसगाइड करते हैं, क्योंकि उनको भी इस पूरे पेपर की क्लैरिटी नहीं होती। तो क्योंकि उनको क्लैरिटी नहीं है, वो एक अपनी सोच के साथ एक पेपर की को अप्रोच करना शुरू करते हैं और वही सोच आने वाले छात्रों और छात्राओं को भी प्रपोगेट करते हैं। ऑलराइट, तो इतने सारे मिथ इस एग्जामिनेशन के आसपास स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे माना जाता है कि प्रीलिम्स कर लो, मेंस में कुछ तो लिखे ही लेंगे, क्योंकि हमने बारहवीं में बोर्ड क्लियर किए, दसवीं में बोर्ड क्लियर किए, कॉलेज के अंदर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करी, तो हम लिख लेंगे। ये जनरली धारणा होती है। कुछ भी लिखने से कुछ भी मार्क्स आएंगे, अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे जो सिलेक्शंस देते हैं। जितनी कॉम्पिटिटिवनेस, मैं आपको फिगर्स के साथ बात करूं तो साढ़े पांच सौ बच्चे तकरीबन प्रीलिम्स को क्वालिफाई करेंगे। इन साढ़े पांच सौ में से जो मेंस को क्वालिफाई करते हैं वो होते हैं तकरीबन पचास, तो टेन परसेंट भी नहीं रह जाते। तो इतनी ज्यादा कॉम्पिटिटिवनेस है कि अगर पचास हजार बच्चे फॉर्म भर रहे हैं, उनमें से साढ़े पांच सौ बच्चे प्रीलिम्स को क्वालिफाई कर रहे हैं, जो ऑलरेडी क्रीम है, जो इतने टफ पेपर को क्वालिफाई कर चुके हैं, उन क्रीम में से भी और छंटे हुए पचास बच्चों को क्वालिफाई करना है। तो इसका मतलब मेंस आसान नहीं है। आप कुछ भी लिख तो सकते हो, उस कुछ भी पे लिखे हुए पे नंबर नहीं मिलते। तो कहने का मतलब है कि हम लोगों को जब तैयारी शुरू करनी है, इन सारे डेटा को, इस सारे प्रोसेस को दिमाग में रख के करनी है। जनरली हम तैयारी जब शुरू करते हैं तो हम तैयारी रैंडमली शुरू कर देते हैं। रैंडमली का मतलब है हम शायद किसी एक व्यक्ति को देखते हैं और उसको देख के हम बहुत इंस्पायर्ड हो जाते हैं, उसको देख के हम बहुत मोटिवेट हो जाते हैं और हम भी सोचते हैं कि हम भी जो है एच एस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करेंगे। और हम उसको इतने पैशनेटली फॉलो करते हैं कि हम पूरे उसकी रूप रेखा, उसकी विधि को नहीं जानते और बस स्टार्ट कर देते हैं without having any plan. Just write my word, write this line, any plan, without having any plan we just start the preparation, जिसकी वजह से हमें क्लैरिटी आते आते दो तीन साल निकल जाते हैं और इतने टाइम का ही गेम होता है। उसके बाद आप बोर हो जाते हो उस तैयारी से, आपकी एनर्जी खत्म होने लगती है, आपको मोनोटनस लगना पड़ता है और उसके बाद आप तैयारी तो करते हो लेकिन उतने पैशन से नहीं करते, क्योंकि आपके तीन साल में डीमोटिवेशन आ जाती है कि इस तैयारी को लेके कहीं सिलेक्शन होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। तो इसीलिए जब हम तैयारी शुरू भी करें, जब हम प्रिपरेशन शुरू भी करें, तो चाहे आप सेल्फ प्रिपेयर करो, चाहे हमारे साथ प्रिपेयर करो या किसी और किसी और एकेडमी के साथ प्रिपेयर करो, तो firstly you should need to make a realistic, a result oriented plan. Without having a plan आप इस तैयारी को शुरू करोगे लेकिन खत्म कभी नहीं होगी, बस तैयारी दसों साल चलती रहेगी, जैसे बहुत सारे विद्यार्थी आपको लाइब्रेरीज में बैठे हुए मिलेंगे। ऑलराइट, तो हमने क्या देखना है, रियलिस्टिक प्लान के साथ ही तैयारी शुरू होनी चाहिए। ऑलराइट, तो इस अप्रोच के साथ मैं आपको बोलता हूं तैयारी शुरू करनी। सेकेंड पार्ट, अब जब हमने जनरल स्टडीज को पढ़ना है, अब देखो हम लोगों के पढ़ाने का तरीका क्या है। जैसे दो अप्रोच हो सकती है, जैसे मैंने आपको बताया, जनरली लोग क्या करेंगे, मैं आपको आम धारणा बता देता हूँ। हिस्ट्री पढ़नी है वो मॉडर्न इंडिया पढ़ेंगे, एक किताब आती है स्पेक्ट्रम, बहुत पॉपुलर है, उसको पढ़ेंगे। दूसरा है पॉलिटी पढ़नी है, लक्ष्मीकांत पढ़ लेंगे, बहुत पॉपुलर किताबें हैं, हर किसी ने सुनी हुई हैं। तो इन दो किताबों के साथ तैयारी शुरू होती है। हम नहीं पढ़ते साइंस की किताब, हम नहीं पढ़ते एनवायरनमेंट की किताब, हम नहीं पढ़ते ज्योग्राफी की कोई अच्छी किताब, हम नहीं पढ़ते इकोनॉमिक्स की कोई अच्छी किताब। तो हम जब तैयारी शुरू करते हैं, हम चुनिंदा किताबों से कुछ कुछ जो जो हमें समझ आता है उनको मान के ही तैयारी शुरू कर देते हैं। हम नहीं देखते उस किताब को प्रीलिम्स में किस लेवल तक हेल्प करती है, वो किताब मेंस एग्जामिनेशन में कितनी हेल्प करती है, एसे राइटिंग में कितनी हेल्प करेगी, या आपके पर्सपेक्टिव को बिल्ड करने में। पर्सपेक्टिव का मतलब है आपके नैरेटिव, आपके दृष्टिकोण, उनको कितना डेवलप करती है। ऑलराइट, तो इसलिए जब हम किसी सब्जेक्ट को अप्रोच करते हैं, एक तो इस तरह से अप्रोच होती है। दूसरी अप्रोच क्या होती है, जो मैंने आपको बताया भी है, निन्यानवे प्रतिशत छात्र क्या करेंगे, वो प्रीलिम्स की तैयारी करेंगे, क्योंकि उनका ऐसा मानना है या उनको ऐसा बताया गया है कि जिस दिन आपका प्रीलिम्स होगा फिर आप मेंस की कर लेना तैयारी। और उनका क्या होता है, दो दो तीन तीन साल तक प्रीलिम्स नहीं होता और तीसरे साल जाके प्रीलिम्स हो गया। कई बार किस्मत अच्छी है तो दूसरे साल भी हो गया। जब दूसरे साल या तीसरे साल प्रीलिम्स होता है फिर वो बिल्कुल ब्लैंक होते हैं मेंस को लेके, फिर वो उस साल मेंस की तैयारी शुरू करते हैं। तो अभी मैं बताऊँगा प्री और मेंस में कितना फर्क है कि जितना प्रीलिम्स है उससे बहुत गहरा और ज्यादा मेंस है। तो जब वो मेंस की तैयारी शुरू करते हैं फिर उनको दो तीन साल लग जाते हैं। इसीलिए इस पर्टिकुलर अप्रोच से रिजल्ट आ तो जाएँगे लेकिन लग जाएँगे पांच से छह साल। या तो हम इतने सारे साल खराब कर लें या तो हम एक रियलिस्टिक प्लान के थ्रू तैयारी को शुरू कर लें और अपने कुछ वर्ष को बचा लें। तो इसमें हमने क्या करना है, जब हम क्लासेस में पढ़ाएँगे तो हमारा एक हॉलिस्टिक अप्रोच होती है। हॉलिस्टिक का मतलब है, सिंपल उदाहरण लेते हैं, लेट सपोज मैंने आपको हिस्ट्री पढ़ानी है, तो मैं आपको हिस्ट्री ऐसे नहीं बोलूंगा कि चलो हम जो है मॉडर्न इंडिया पढ़ते हैं, कमिंग ऑफ यूरोपियन से लेके इंडिपेंडेंस तक पढ़ेंगे और प्रीलिम्स के दृष्टिकोण से पढ़ेंगे। फिर एक दिन मैं बोलूंगा छह महीने बाद चलो आज हम मेंस के दृष्टिकोण से हिस्ट्री को पढ़ते हैं। ऐसा नहीं होता। हम जब हिस्ट्री को पढ़ेंगे, मैंने बताना है गांधीयन एरा, तो मैंने आपको गांधीयन एरा इन टोटलिटी बताना है, ताकि मैं उन तारीख को भी बताऊं जब गांधी जी हिंदुस्तान में आए, उस तारीख को भी बताऊं जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ, सिविल डिसोबीडियंस हुआ, कब जाके हमारा दांडी मार्च हुआ, कब जाके राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, और उसके पीछे की कहानियां कि उसका एनालिसिस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एनालिसिस का मतलब क्या है, आप प्रीवियस ईयर मॉडर्न इंडिया के आए हुए सवालों को देखो, आप प्रीवियस ईयर आए हुए किसी भी सब्जेक्ट के सवाल को देखो, जो सब्जेक्ट आपको थोड़ा फेमिलियर लगता है, आप देखोगे कितना एनालिसिस इन्वॉल्व है। हिस्ट्री के अंदर अगर आप वर्ल्ड हिस्ट्री देखोगे, मॉडर्न इंडिया देखोगे, कल्चर के आए हुए सवाल देखोगे, एनालिसिस इज देयर। तो आप एनालिटिकल वे में अगर सब्जेक्ट को अप्रोच नहीं कर रहे तो मीन्स आपकी अप्रोच में कमी है, you are going to take five to six good years in your preparation. तो हमने जब आपको पढ़ाना है तो हमने इस अप्रोच, एनालिटिकल अप्रोच के थ्रू चीजों को अप्रोच करना है। तो इस तरीके से अभी मैं आपको बताऊंगा टोटल बारह सब्जेक्ट हैं जीएस के अंदर।
जनरली एक और जो मैं, एक और चीज़ है कि अगर हम कहते हैं कि मोस्टली लोग प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं, एक और इसके अंदर है कि मोस्टली लोग सेल्फ स्टडी भी करते हैं। अब सेल्फ स्टडी के दो तीन मतलब होते हैं। एक होता है गाइडेड सेल्फ स्टडी, जैसे हम अपने इस पूरे प्रोग्राम को बोलते हैं it is a guided self study foundation program. Guided self study का मतलब है एक तो सेल्फ स्टडी है कि आप अंधेरे में तीर मारने की कोशिश कर रहे हो, दूसरा है आप लाइट जला के तीर मारने की कोशिश कर रहे हो, बस। तो गाइडेड सेल्फ स्टडी में रिजल्ट आने के चांसेस ज्यादा हैं, समय कम लगता है। जैसे अगर आप लक्ष्मीकांत को पढ़ रहे हो, और मैं बता दूं लक्ष्मीकांत से ना पहले इतने सवाल इस पर्टिकुलर टॉपिक से आगे, प्रीएम्बल से इतने आगे, कॉन्स्टिट्यूशन से इतने आए हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट से, जुडिशरी से कितने सवाल आए हैं, लोकल इंस्टीट्यूशन से कितने सवाल आए हैं, और मेंस में किस प्रकार से सवाल आए। और मैं पहले आपको ये सारी रूपरेखा बताऊं, अब बोलूंगा अब आप लक्ष्मीकांत पढ़ लो, आपकी अप्रोच में जमीन आसमान का फर्क आ जाएगा। तो मीन्स अप्रोच इज इंपॉर्टेंट. तो हमने जब आपको ये सारे सब्जेक्ट पढ़ाने हैं, हम अपने प्रोग्राम को इसलिए गाइडेड सेल्फ स्टडी बोल रहे हैं कि आप अगर खुद सेल्फ स्टडी, कई लोगों की जिद होती है सेल्फ स्टडी करना, सेल्फ स्टडी खराब नहीं है, लेकिन हर बच्चा, मैं हर लेक्चर में बोलता हूं, हर बच्चा सेल्फ स्टडी के लिए नहीं पढ़ा। अगर आपका इंटेलिजेंस लेवल बहुत शार्प है और आप चीजों को ऑब्जेक्टिवली इस पेपर के नजरिए से अप्रोच कर सकते हो, तो ऐसे केस में अगर आप सेल्फ स्टडी करोगे तो आप कम समय में भी पेपर को क्वालिफाई करोगे। लेकिन इस प्रकार के बच्चे अगर अकेडमिक, अगर लेट सपोज आपके 12वीं क्लास, आपके ग्रेजुएशन में 100 बच्चे हैं, तो इस प्रकार के इंटेलिजेंट बच्चे, इस प्रकार के बच्चे जिनमें शार्पनेस है, ऑब्जेक्टिविटी है और कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस एग्जामिनेशन के लिए, कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड है, वो केवल 1 और 2% बच्चे होते हैं। अगर ये 1-2% बच्चे तैयारी करेंगे सेल्फ स्टडी से, ये पेपर को निकाल लेंगे और 2 साल के अंदर भी निकाल लेंगे, 1 साल में भी निकालेंगे। इनको देख के बाकी के 98% बच्चे इस जिद में पेपर निकालें कि क्योंकि इन 2% बच्चों ने सेल्फ स्टडी से निकाला और इन्होंने भी सेल्फ स्टडी करना शुरू किया, they can also qualify it, but they are going to take good 5 to 6 years. तो हमने पहले ये आइडेंटिफाई करना है क्या हम ये 1-2% में हैं, हम या 98% में, तो हम दोनों के अप्रोच में डिफरेंस है। ऑलराइट, देखिए एक यूपीएससी में टॉपर रही टीना डाबी, टॉपर रही 2013 में, एक बहुत डिस्टिंग्विश्ड टॉपर थे रोमन सैनी। ये ब्रिलियंट माइंड लोग हैं, इनके प्लान को हर कोई फॉलो करे जरूरी नहीं है, इनके प्लान को आंख बंद करके फॉलो करने से किसी के रिजल्ट नहीं आए। तो आपने देखना है पहले आपके एप्टीट्यूड और एटीट्यूड जैसा टॉपर कौन है और उसके रणनीति को फॉलो करो या उसके पद चिन्हों पे चलने का प्रयास करो। रैंडमली किसी टॉपर को मत फॉलो करो, क्योंकि शायद उसका पोटेंशियल डिफरेंट होगा, उसका अप्रोच करने का तरीका डिफरेंस होगा, डिफरेंट होगा। उसने जो बता दिया जरूरी नहीं है आपके लिए सक्सेसफुल होगा वो मंत्रा। ऑलराइट, तो इस चीज को ध्यान रखना। दूसरी बात, अब हमने आपको सब्जेक्ट पढ़ाए, अब देखो 12 सब्जेक्ट हैं जिसमें हिस्ट्री को मैंने एक सब्जेक्ट अभी लिखा है, otherwise history could be bifurcated into 3 subjects.
एंशिएंट मेडिवल कल्चर ये एक बड़ा डोमेन है। मॉडर्न इंडिया बड़ा डोमेन है प्रीलिम्स और मेंस के दृष्टिकोण से। वर्ल्ड हिस्ट्री मेंस के दृष्टिकोण से बड़ा डोमेन है। तो हिस्ट्री पूरा एक बड़ा सब्जेक्ट है। ज्योग्राफी एंड डिजास्टर मैनेजमेंट बड़ा सब्जेक्ट है। Indian society in terms of coverage of, in terms of time taking छोटा डोमेन है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें से सवाल उतने ही आते हैं जितने इतनी बड़ी हिस्ट्री और ज्योग्राफी से आते हैं। तो इसीलिए मैं कहता हूं अप्रोच, एक व्यक्ति है जैसे चार स्तंभ माने जाते हैं पूरी सिविल सर्विसेज के प्रिपरेशन के, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमी, ये स्तंभ हैं पूरी प्रिपरेशन के। इन चार सब्जेक्ट को ही अगर आप मेंस में पढ़ते रहोगे कहीं नहीं सिलेक्शन होगा। हमें देखना है मेंस में उन एरियाज को। यही होता है अप्रोच में डिफरेंस, गाइडेड सेल्फ स्टडी जिसको मैं बोल रहा हूं कि मैंने आपको बताया यार प्रीलिम्स तो हो जाएगा हिस्ट्री के भरोसे, लेकिन मेंस के अंदर इंडियन सोसाइटी से आएंगे आठ सवाल या नौ सवाल और इसमें है दस टॉपिक, मींस दस टॉपिक से नौ सवाल। हिस्ट्री के अंदर अगर सारे मैं टॉपिक निकाल लूं तो अस्सी टॉपिक है, इसमें से भी आएंगे नौ सवाल। तो जब हम मेंस की तैयारी कर रहे हैं, ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, इसी को मैंने वर्ड दिया था कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड। तो इस कॉम्पिटिटिव एप्टीट्यूड के अनुसार स्मार्ट बच्चा वो है जो एक या दो प्रतिशत है, उसको पता है यार इंडियन सोसाइटी को प्रिपेयर कर लेता हूं, इसके तो ज्यादा नंबर है हिस्ट्री के कंपैरेटिवली। या अगर हम देखेंगे गवर्नेंस एक छोटा डोमेन है, इंटरनेशनल रिलेशंस आगे आएगा एक छोटा डोमेन है, उसमें से सवाल उतने ही आ रहे हैं जितना इतनी बड़ी लक्ष्मीकांत और दो चार और किताबें पढ़ के आएंगे। तो मींस हमने उन एरियाज को पिक करना है जिनकी वेटेज मेंस में ज्यादा है और उनका सिलेबस कम है। ये होती है स्मार्ट स्ट्रेटेजी। ये होता है कि समय पे पेपर को ऐसे निकाला जाता है। तो हमने ये बारह सब्जेक्ट की लिस्ट बनाई है जो आपको जब पढ़ाए जाएंगे प्री कम मेंस के दृष्टिकोण से पढ़ाए जाएंगे। हिस्ट्री पढ़ाई जाएगी तो एक बार में ही पढ़ाई जाएगी, ज्योग्राफी और डीएम पढ़ाया जाएगा एक बार में, geography prelim, geography mains, history prelims, history mains ऐसे नहीं पढ़ाया जाएगा क्योंकि ये रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच नहीं है। इंडियन पॉलिटी, गवर्नेंस, एनवायरनमेंट, ये सब कुछ आपके कोर्स का एक पार्ट है। इसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे, जैसे मैंने आपको बताया, international relations, Indian economy, general science and space technology, Gandhian thought and ethics, Himachal GK for prelims, Himachal GK for mains. अब इन दोनों को हमने अलग-अलग किया है, उसका कारण है क्योंकि हिमाचल जीके जो प्रीलिम्स की अप्रोच है वो प्योरली फैक्चुअल है, बिल्कुल डेटा ओरिएंटेड। ये नदी, ये पीक कहां पर है, ये माउंटेन रेंज कहां पर है, नेशनल पार्क कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, पॉपुलेशन के डेटा पूछे जा रहे हैं, पूरा प्रीलिम्स है। मेंस के अंदर अगेन एनालिसिस इज इन्वॉल्व। तो इसको हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है ताकि आपको समझने में आसानी हो। ऑलराइट, तो इस तरीके से प्री और मेंस को हम लोग एक साथ अप्रोच करेंगे। अब सेल्फ स्टडी में दूसरा सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम आता है, जो मैंने पर्टिकुलरली खुद अपने लेवल पे एक्सपीरियंस किया है, इसलिए मैं शेयर कर रहा हूं।
इसमें से बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनकी किताबें अवेलेबल नहीं है, हम फिर इसकी किताबें नहीं है। जैसे वर्ल्ड हिस्ट्री की बहुत अच्छी कोई एक किताब नहीं है, एक किताब है मैं आपके साथ शेयर करता हूं, नॉर्मन लो, वो किताब बहुत मोटी है। मॉडर्न इंडिया अगर आपको एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से समझना है, अगर आपको फैक्चुअल समझना है तो स्पेक्ट्रम किताब पढ़ लो, उससे मेंस में आंसर नहीं लिख पाओगे, उसमें ऐसे राइटिंग अच्छी नहीं लिख पाओगे, आपका थॉट डेवलप नहीं होगा इंटरव्यू में बैठोगे। अगर अच्छा थॉट डेवलप करना है, तीन किताबें हैं, विपिन चंद्रा के India struggle for independence, national movement for freedom, और तीसरी किताब है बैटल, अ, प्लासी टू पार्टीशन, और ये किताब है शेखर बंदोपाध्याय। तो मॉडर्न इंडिया तीन किताबों से पढ़ो तो समझ आएगी। एंशिएंट मेडिवल कल्चर के लिए आपने आर एस शर्मा, सतीश चंद्रा और फाइन आर्ट्स की दो किताबें हैं ग्यारहवीं और बारहवीं में, उनकी एनसीईआरटी पढ़ोगे तो ये एक डोमेन सेट होगा चार किताबों में। तो मींस अगर हम सेल्फ स्टडी करें, खराब नहीं है, किताबें बढ़ जाएँगी। ज्योग्राफी के लिए कोई एक किताब नहीं है, बारह किताबें एनसीईआरटी की हैं, वो भी पर्याप्त नहीं है ज्योग्राफी को कवर करने के लिए। डिजास्टर मैनेजमेंट की कोई किताब नहीं आती मार्केट में। इंडियन सोसाइटी की कोई अच्छी किताब नहीं है जिसको मैं आपको बता पाऊँ कि इससे पढ़ लो इंडियन सोसाइटी समझ आ जाएगा। कोई किताब नहीं है गवर्नेंस के लिए जिसको बोलो और गवर्नेंस समझ आएगा। एक लक्ष्मीकांत की किताब है, लेकिन हिमाचल के लिए बहुत कारगर नहीं है। एनवायरमेंट के लिए एक बहुत प्रख्यात बुक है जिसका नाम है शंकर आईएएस की किताब है, बहुत मोटी किताब है, एनवायरमेंट छोटा सा डोमेन है, वो वहाँ से जाके कवर होगा। फिर इंटरनेशनल रिलेशन कोई किताब नहीं आती। इंडियन इकोनॉमी की एक किताब है, आर एस शर्मा है, संजीव वर्मा है, विवेक सिंह है, बड़ी किताबें हैं, पढ़नी पड़ेंगी, हो जाएगा इकोनॉमी, आप तैयार कर सकते हैं। जनरल साइंस की कोई एक किताब नहीं है, एनसीईआरटी पढ़नी पड़ेगी छठी से सात दसवीं तक। स्पेस टेक्नोलॉजी की कोई किताब नहीं आती, गांधीयन थॉट एथिक्स कोई किताब नहीं आएगी। तो मीन्स मैक्सिमम Himachal जी के प्रीलिम्स बलोखरा, मेंस के लिए कोई एक पर्टिकुलर किताब नहीं है। तो अगर हम मोस्टली सब्जेक्ट देखें, इनकी किताब ही नहीं है। दूसरा तरीका क्या होता है, हम ऑनलाइन फ्री मटेरियल ढूंढना शुरू कर देते हैं। हमें ऐसा लगता है कि ऑनलाइन सारी चीजें मुफ्त हैं, हम भी आपको बोल रहे हैं हमारे यूट्यूब में काफी सारी चीजें फ्री में हैं, लेकिन वो सारी पेरिफेरीज हैं। हमेशा याद रखो वो सारे पेरिफेरल कोर्सेज हैं। पेरिफेरल कोर्सेज का क्या मतलब है, मींस एचपीजीके के फ्री लेक्चर्स रखे हुए हैं, तेरह लेक्चर्स हैं एचपीजीके प्रीलिम्स के, काफी हैं लेकिन काफी नहीं भी हैं। हम जब क्लासेस में पढ़ाएँगे तो इनसे ज्यादा पढ़ाएँगे। दूसरा, करंट अफेयर के फ्री लेक्चर्स हैं, प्री के करंट अफेयर हैं, मेंस के नहीं है। फिर पेरिफेरल कोर्स है कि हम प्रीवियस ईयर एमसीक्यू डिस्कशन किए हमने सारे, अब हम प्रीवियस ईयर मेंस डिस्कशन कर रहे हैं। ये उनको हेल्प करेगा जिसने सीरियसली एक बार तैयारी कर ली है। ये उनको हेल्प करेगा कि जिसने एक बार ये सारा कोर्स कर लिया, अब अपने अंदर मोटिवेशन डिसिप्लिन लाने के लिए उसको पूरा कोर्स रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। किसी भी एकेडमी से वो पढ़ चुका है, सेल्फ स्टडी से पढ़ चुका है, अब ये चीजें उसको वैल्यू एडेड मटेरियल की तरह मिलेंगी। तो जो फ्री इनिशिएटिव होता है वो वैल्यू एडेड मटेरियल होता है, उसको देख के तैयारी नहीं की जा सकती।
ऑलराइट, तो इस चीज के लिए अगर आप फ्री मटेरियल के पीछे भागोगे तो you will end up wasting your time, क्योंकि एक टॉपिक पढ़ने के लिए आपको तीन दिन जगह जगह वेबसाइट, यूट्यूब पे, बुक्स के ऊपर सर मारोगे तो एक टॉपिक तीन चार दिन में जाके बिल्ड होता है। इसी तरीके से अगर सारे टॉपिक की लिस्ट निकालो, साढ़े चार सौ, पाँच सौ टॉपिक हैं, तो आप इंटू थ्री तो पंद्रह सौ दिन इसके अंदर लगा दोगे मटेरियल इकट्ठा करने में। कब उसको समझोगे, रिवाइज करोगे, आंसर राइटिंग करोगे। इसलिए सेल्फ स्टडी में अगर ऑनलाइन मसाला इकट्ठा करने लग गए, मटेरियल इकट्ठा करने लग गए, तो बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है। इकट्ठा हो भी जाएगा, टाइम बहुत जाएगा। तो हमें देखना है कि हम अपने टाइम को कीमती समझते हैं या नहीं। ऑलराइट, चलिए जी, अब आपने क्या करना है, जिसने भी प्रिपरेशन शुरू करनी है, चाहे हमारे साथ शुरू करो, चाहे सेल्फ स्टडी से शुरू करो या किसी और एकेडमी से शुरू करो, हमने एक फ्री ऑफ कॉस्ट पैकेज बनाया है, बिगिनर्स पैकेज। आप इस हमारी ऐप डाउनलोड करो Civilstap Himachal, या हमारी वेबसाइट है Civilstap Himachal dot spy dot com. कोई भी समस्या आती है हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स रखे हुए हैं वेबसाइट के, अगर कोई समस्या आती है कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में है, आप कॉल कर सकते हैं। तो बिगिनर्स पैकेज के अंदर वो सेट ऑफ क्वेरीज है, जब आप तैयारी शुरू करते हो आपके दिमाग में ये सारे सवाल आने चाहिए, वो सारे सवालों की लिस्ट है, तो वो सारे सवाल हम शेयर कर रहे हैं ताकि आप तैयारी जब शुरू करो, जैसे हमने शुरू करी थी, बिल्कुल ब्लैंक तैयारी शुरू कर दी थी कि हमारा तैयारी करने का मन किया और तैयारी शुरू कर दी विदाउट हैविंग अ प्लान, और मोर ओवर कि हमें पता ही नहीं है इस पेपर के क्या-क्या डायमेंशंस हैं, तो सारे डायमेंशन इसमें कवर हैं, ताकि अगर आप सेल्फ स्टडी भी करो या हमारे साथ भी करो, एटलीस्ट आपको ये सारे डायमेंशन क्लियर होने चाहिए, ताकि आप हमें भी अकाउंटेबल बनाओ या जहां पर भी पढ़ो उन इंस्टीट्यूशंस, उन अकेडमीज को भी अकाउंटेबल रख पाओ। ऑलराइट, तो ये सेट ऑफ क्वेश्चंस मैं डिस्कस कर लेता हूं आपसे। देखिए, सबसे पहले आपको सिलेबस और बुक लिस्ट बहुत क्लियर होनी चाहिए। सिलेबस खास तौर पे, क्योंकि जो एग्जाम आप देने जा रहे हो उस एग्जामिनेशन का अगर सिलेबस ही आपको क्लियर नहीं है, आपको पता ही नहीं है उस एग्जाम के दायरे क्या हैं, तो आप तैयारी क्या करोगे। तो सिलेबस आपको बाय हार्ट याद होना चाहिए। दूसरी बात, आपके पास स्ट्रेटेजी और टाइम मैनेजमेंट का एक सेशन मैंने लिया था, इस सेशन को गो थ्रू कर लो, आपको पूरी टाइम मैनेजमेंट आ जाएगी। टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इन एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए, टाइमली क्वालिफाई करने के लिए। टाइमली क्वालिफाई नहीं करना, दस साल में करना है तो you do not need time management, आपको बस एक टाइम एज अ लग्जरी चाहिए, आप बैठ के बस पढ़ते रहो, ठीक है, क्लियर हो जाएगा, उसमें भी कोई समस्या नहीं है। तीसरी बात, <clears throat> आपको एनसीईआरटी किस दृष्टिकोण से और कौन-कौन सी पढ़नी चाहिए, पूरा एक हमने वीडियो बनाया है, लिस्ट ऑफ एनसीईआरटीज इसके अंदर शेयर्ड है। साथ में इसी के नीचे एक पीडीएफ अटैच्ड है जिसमें एनसीईआरटी के बारे में बताया है। उसके अलावा आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट को चयन कैसे करना है, how you are suppose to choose your optional subject wisely, तो उसके ऊपर एक लेक्चर है, उसको आप सुन लीजिए। करंट अफेयर को कैसे पढ़ना है और अखबार से करंट अफेयर को कैसे छांटना है, उसके ऊपर एक लेक्चर डाला हुआ है, आप उसको देखिए, you will get a fair idea कि भाई करंट अफेयर ऐसे पढ़ा जाता है।
ऑलराइट, तो लास्ट पार्ट, ये सारा पार्ट, ये सारी नॉलेज धरी की धरी रह जाती है अगर आप उस नॉलेज को पेपर के ऊपर प्रेजेंट नहीं कर पाते। तो मींस कि आपके नॉलेज की reflection is your paper which is examiner is holding in his और हर हैंड। तो अगर आप अपनी नॉलेज को कागज पे नहीं उतार सकते, इन पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में वो नॉलेज वेस्ट हो जाती है। जैसे हमारे पास बहुत सारे ऐसे छात्र छात्राएँ हैं, बहुत वेल रेड हैं, बहुत डीपली रेड हैं, but they can not write it well. अगर if they could not write it well, it is, uh, it's very very sure they are not going to make it into the, into the final list. तो मींस अपने ज्ञान को, अपनी नॉलेज को पेपर पे उतारना एक कला है, इसलिए इसको बोला जाता है <clears throat> आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग। तो इस आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग को जानना जरूरी है, इसकी प्रैक्टिस जरूरी है। जैसे हम आजकल यूट्यूब पे डेली दो सेशन ले रहे हैं फ्री आंसर राइटिंग, वो इसलिए है कि जिन लोगों ने तैयारी कर ली है, घर बैठे हैं, डीमोटिवेटेड हैं, उनको भी आंसर राइटिंग करने की एक शुरुआत मिल सके। और जो लोग अभी प्रोसेस में हैं, चाहे वो हमारे साथ पढ़ रहे हैं या किसी और अकेडमीज में पढ़ रहे हैं, तो उनको भी आंसर राइटिंग, क्योंकि जनरली आंसर राइटिंग की बात कोई अकेडमी नहीं करेगा, कोई टीचर आपको आंसर राइटिंग के लिए पुश नहीं करेगा। और सिलेक्टेड कैंडिडेट से पूछ लेना, बिना आंसर राइटिंग के आपका सिलेक्शन इम्पॉसिबल है। तो आंसर राइटिंग के इसलिए हमने इतने सारे सेशंस क्रिएट किए, तो आप भी इन सेशंस का बेनिफिट उठा सकते हैं। ऑलराइट, तो this is a beginners package which is free of cost on our, uh, application और ऑन our website. <clears throat> चलिए अब पूरे कोर्स की डिटेल जान लेते हैं कि हमने अब इस पूरे दायरे को, रूपरेखा को कैसे फॉलो करना है। सबसे पहले ये कंप्लीटली ऑनलाइन कोर्स है। ऑनलाइन का मतलब है जैसे दो मॉडल हो सकते हैं पढ़ने के, ऑनलाइन हो सकता है, ऑफलाइन हो सकता है। ऑफलाइन का अर्थ है कि आप दिल्ली में जाके तैयारी कर लो, आप चंडीगढ़ में आके तैयारी कर लो, वो भी एक ठीक तरीका है। अपने अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं, उनके ऊपर नहीं जाएँगे। <clears throat> थोड़ा सा कॉस्टली है, टाइम टेकिंग है, और उसके अंदर आपका conventional method of method, uh, teaching है। जैसे हम लोग स्मार्ट बोर्ड से हैं या हमारे जो दूसरे स्टूडियोज है वहाँ से पढ़ाते हैं, जिसके अंदर हम एनिमेटेड पीपीटीज यूज करते हैं, पिक्टोग्राफिक पीपीटीज है, जिससे नॉलेज को ट्रांसफर करना थोड़ा सा आसान हो जाता है, कन्वीनियंट हो जाता है, इफेक्टिव मेथडोलॉजी है, डिक्टेशन इन्वॉल्व नहीं है, तो टाइम बचता है। तो ये हमारा पढ़ाने का तरीका है। दूसरा है लेक्चर लाइव नहीं है, रिकॉर्डेड है, नॉट लाइव। नॉट लाइव का मतलब समझिए, नॉट लाइव का मतलब, लाइव का मतलब क्या है, आप मेरे सामने, अ, जो है जूम के थ्रू हम लोग पढ़ा रहे हैं, आप रियल टाइम क्वेरी पूछ सकते हो। लाइव और रिकॉर्डेड में यही फर्क होता है, रियल टाइम क्वेरी पूछ सकते हो, रिकॉर्डेड में रियल टाइम क्वेरी नहीं पूछ सकते। आप लेक्चर देख रहे हो, हर लेक्चर के नीचे आपका डाउट बॉक्स होता है। आप लेट सपोज मुझसे ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, ज्योग्राफी के नीचे डाउट बॉक्स है, आपको लेक्चर के बीच में जो भी डाउट आया आप यहाँ पे टाइप करोगे। हम इसको तकरीबन बारह घंटे में रिवर्ट करते हैं, तकरीबन बारह घंटे लगते हैं हमें, हम तक डाउट पहुँच जाता है, हम इसको रिवर्ट कर देते हैं। ये होता है रिकॉर्डेड में।
कि आपकी क्वेरी रियल टाइम नहीं आंसर हो रही, लेकिन since these are recorded lecture which could be watched any time, तो इनके साथ फ्लेक्सिबिलिटी क्या है, आप वर्किंग हो, आप एक मैरिड वुमेन हो, आप, अ, ऐसे हो जो बेबीज का भी ध्यान रख रहे हो, या आप कॉलेज गोइंग हो, फाइनल ईयर में हो, तो आप इन रिकॉर्डेड लेक्चर को, जरूरी नहीं है सुबह 10 बजे, हमने सुबह 10 बजे अपलोड करना है, आप उसे 11 बजे देखो, 12 बजे देखो, शाम के 12 बजे देखो, रात के 12 बजे देखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कितनी बार भी देखो। <clears throat> सबसे बड़ी प्रॉब्लम, आप ऑफलाइन कोचिंग करते हैं या लाइव पढ़ते हैं, एक बार लेक्चर हो गया, आपका छूट गया या आपने उसको लगा भी लिया, आपको कुछ नहीं समझ आया, आप वहीं पे फंस गए। रिकॉर्डेड के अंदर क्या है, आपने एक बार लेक्चर देख लिया, 10 लेक्चर में से 2 लेक्चर टफ थे, आपने उनको 3 बार देखा, अब आपको क्लैरिटी ऑफ थॉट आ गया। तो मींस रिकॉर्डेड लेक्चर में मल्टीपल टाइम्स इनको देखा जाता है। 1.5 साल का टाइम फ्रेम है, उस 1.5 साल में आप इनको कितनी बार भी देख लो, कोई पाबंदी नहीं है हमारी तरफ से। तो उससे आपके लिए क्या बेनिफिट है कि आपका डाउट रेजोल्यूशन मेरे आंसर देने से बेटर है कि उसको 2 बार देख लिया, आपकी अंडरस्टैंडिंग ज्यादा अच्छी क्लियर हो जाती, बन जाती है। तो ये बेनिफिट है रिकॉर्डेड का। दूसरी बात, तीसरी बात, आप ट्रेवल कर रहे हो, घर में शादी आ गई, लेक्चर छूट रहे हैं, बाद में देख लिए, तो मीन्स कहीं से भी बैठ के आप इन लेक्चर को एक्सेस कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि आप अपने घर में रहो, आप कहीं भी चले जाओ फिर भी रिकॉर्डेड लेक्चर का बेनिफिट उठा सकते हो। तो ये है ऑनलाइन रिकॉर्डेड लेक्चर। दूसरी बात, <clears throat> हमारा जो पूरे पढ़ाने का जो मटेरियल है, देखो क्लासेस बाइलिंगुअल होती हैं, जैसे मैं अभी आपके साथ बात कर रहा हूं जिसमें इंग्लिश और हिंदी मिक्स है, ये है बाइलिंगुअल क्लासेस। लेकिन जो नोट्स हैं वो प्योर इंग्लिश मीडियम में है, तो जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं उनको हमारे साथ ये समस्या आ सकती है कि नोट्स इंग्लिश मीडियम में है, ट्रांसलेशन करना पड़ता है। ठीक है, अगर वो इसके लिए तैयार हैं तो वो हमारे कोर्स को भी ले सकते हैं। तीसरी बात, <clears throat> इसमें हमने, मैंने आपको बताया कॉम्प्रीहेंसिव है, जीएस पूरा पढ़ाएँगे, प्री और मेंस कंप्लीट, एसे राइटिंग जो जनरली कोई नहीं करवाएगा आपको, एसे राइटिंग कराएँगे, सी सेट जिसका लोग अलग से पैसा चार्ज करते हैं, 10 15 20 हजार रुपए इसका अलग से लेते हैं। सी सेट हमारा इस कोर्स का कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट है। सी सेट में तकरीबन 80 टू 100 लेक्चर्स हैं और ये इसी कोर्स के अंदर आपको डिलीवर किए जाएँगे। Alright, fourth is live session. अब मैंने आपको बताया, अच्छा लाइव ना जाने के पीछे हमारा रैशनैलिटी क्या है, रिकॉर्डेड क्यों देते हैं, क्योंकि हिमाचल के अंदर सिग्नल का इतना बड़ा समस्या है, लाइव पढ़ाने में क्लासेस डिस्टर्ब होती है। हमारी डिस्टर्ब नहीं होंगी, हमारी हाई स्पीड बैंडविड्थ है, लेकिन आप लोग उस लाइव क्लासेस को नहीं देख पाओगे, तो इसलिए हम रिकॉर्डेड देते हैं। लेकिन हम हर संडे बच्चों के साथ वन ऑन वन इंटरेक्शन रखने के लिए, ताकि उनमें एक डिसिप्लिन आ पाए, मोटिवेशन आ पाए, पीयर टू पीयर लर्निंग से उनको पता चले कि हमारे साथ कितने क्वालिटेटिव बच्चे जुड़े हैं, जिसकी वजह से उन सबका म्यूचुअल बेनिफिट होने वाला है। तो उसकी वजह से हम उसके लिए हम हर Sunday live doubt session classes रखते हैं, जिसमें जो स्पेसिफिक कंसर्न टीचर उनको पढ़ा रहा है वही उनके साथ इंटरेक्ट करेगा।
ऑलराइट, फिर एक है, हमने हर संडे को, ताकि आपकी रेगुलर मॉनिटरिंग हो और आपको लगातार हर हफ्ते पढ़ने के लिए डिसिप्लिन इंड्यूस हो, तो हम हर हफ्ते आपके क्लास टेस्ट लेते हैं। अगर वो टॉपिक मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है तो उसके अंदर आंसर्स क्वेश्चंस भी डले होते हैं मेंस के, और आंसर राइटिंग का एक अभ्यास आपको क्लासेस में भी कराया जाता है। क्योंकि आंसर राइटिंग मैं बार बार बोल रहा हूँ क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नॉलेज अगर आपकी पेपर पे रिफ्लेक्ट करनी नहीं आई तो आपकी सारी तैयारी वेस्ट हो जाएगी। तो ये नॉलेज दो तरीके हैं, तीन साल तैयारी करो, फिर एक दिन पेन पेपर उठा के फिर से दो साल आंसर राइटिंग में डाल दो। दूसरा तरीका, आप जिस दिन तैयारी शुरू कर रहे हो पैरेलली थोड़ी बहुत आंसर राइटिंग स्टार्ट करो, किक स्टार्ट करो, धीरे धीरे उसको मैच्योर करो, डेवलप करो, और जब आपका कोर्स खत्म होने लगे तब आपकी मेंस आंसर राइटिंग की हम लोग टेस्ट सीरीज कंडक्ट करते हैं। जैसे जो बैच फेब में, मार्च में स्टार्ट हुए वो नवंबर में वाइंड अप होने वाले। अब उनके आंसर राइटिंग की बड़ी वाली टेस्ट सीरीज शुरू हो जाएगी जिसमें दो दो घंटे, तीन तीन घंटे के टेस्ट होंगे। तो आप लोग जो बैच नंबर एट है उनके साथ भी ये एक्सरसाइज चलेगी, तो उनको भी आंसर राइटिंग फाइनली करवाई जाएगी, जो प्रीलिम्स और मेंस टेस्ट सीरीज इस पूरे प्रोग्राम का पार्ट है। तो इस प्रोग्राम में ये सारी चीजें डिलीवर होंगी, प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज होगी, सी सेट होंगे, जीएस होगी, एसे राइटिंग होगी, डाउट रेजोल्यूशन है, आपके लाइव सेशंस इन्वॉल्व हैं, आंसर राइटिंग सिखाई जाएगी हैंड होल्डिंग के थ्रू। ऑलराइट, तो ये सारे इसके की फीचर्स। <clears throat> अब मैंने जैसे बताया पेरिफेरल कोर्सेज, अब जब आप हमारी वेबसाइट पे साइन अप भी कर लेते हो, आप फ्री में मंथली करंट अफेयर की मैगजीन प्री और मेंस डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते हो। दूसरी बात, बिगनर्स पैकेज के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, इसको अवेल करें। जब आपका पूरा करिकुलम पूरा होने वाला, या वो बच्चे जिन्होंने सेल्फ स्टडी करी है, किसी और इंस्टीट्यूट से तैयारी करी है, उनके लिए एक बड़ा अच्छा कोर्स है। इसमें एचएस के पिछले दस साल के प्रीलिम्स के पेपर सब्जेक्ट वाइज हमने सॉल्व किए। ज्योग्राफी के पिछले आए हुए अस्सी सवाल जो पिछले दस साल में आए हैं, अस्सी नब्बे सवाल वो यहाँ पे हैं, एनवायरनमेंट के हैं, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस, ये सारे सवाल एक ही जगह पे निकाल के रखे हुए। सब्जेक्ट वाइज इनको डिस्कस किया है और इनकी पीडीएफ शेयर की हुई है विद सॉल्यूशन, तो ये आप अवेल कर सकते हो। इसी में एक और वैल्यू एडिशन कोर्स हो जाएगा आजकल जो अंडर रिकॉर्डिंग है, आप जिसके यूट्यूब पे सेशन देख सकते हो शाम को चार बजे, ठीक है। ये सेशन में क्या है, हम पिछले दस सालों, पिछले चार सालों के जब से पैटर्न बदला है, इन चार सवाल, चार सालों के सवालों को डिस्कस करेंगे यूट्यूब के ऊपर। सब्जेक्ट वाइज डिस्कशन होगा, जैसे लास्ट वीक ज्योग्राफी में आए हुए पिछले चार साल के सवालों को हमने डिस्कस किया। तो ये भी कोर्स जैसे ही कंप्लीट होने वाला होगा आपके इस बंडल में एड ऑन हो जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी साइन अप करेगा वो इन कोर्सेज को फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल कर सकते हैं। इसलिए मैंने इनको बोला पेरिफेरल कोर्सेज हैं, जब तैयारी पूरी हो जाए इस तरह के कोर्सेज आपको बहुत हेल्प करते हैं। और जो लोग तैयारी में हैं हमारे साथ या किसी के भी साथ, वो भी इन कोर्सेज का बेनिफिट उठाओ, ताकि आप हमेशा चैनलाइज रखो रहो, किसी भी इंस्टीट्यूट में ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, you will get a fair idea. पिछले साल के 10 सालों के सवालों को उठा के देख लो कि आपको ज्योग्राफी ठीक से पढ़ाई जा रही है या आपका कैलिबर ज्योग्राफी सॉल्व करने लायक हुआ या नहीं हुआ। प्रीलिम्स और मेंस दोनों के सवालों को उठा लो, तो इंस्टीट्यूट भी अकाउंटेबल होगा, आपकी भी अकाउंटेबिलिटी होगी कि आप जिस अप्रोच से हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी पढ़ रहे हो, क्या वो पेपर के लिए ठीक है भी या केवल आपकी ज्ञान वृद्धि तो हो रही है लेकिन पेपर में कोई काम नहीं आ रहा वो। ऑलराइट, तो मैं बार-बार कहता हूं कि आपने केवल नॉलेज इकट्ठी नहीं करनी, हमने नॉलेज के साथ इस बात का भी ध्यान रखना है कि ये सारी नॉलेज आपके पेपर को क्वालिफाई करने में आपकी हेल्प करे। ऑलराइट, तो ये सारे पेरिफेरल कोर्सेज आपको वहां पे काम आएंगे। अच्छा, लास्ट पार्ट करंट अफेयर, जैसा कि मैं बोलता हूं बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हमारी एक वेबसाइट है Civilstap Himachal dot com, यहाँ पे रोजाना आपको प्रीलिम्स और मेंस के करंट अफेयर की मैगजीन मिलती है। इस तरीके से आप करंट अफेयर में जाएंगे, वहां daily current affair for prelims, daily current affair for mains, monthly magazine pre और मेंस की, तो इनको देख सकते हो। आपको अगर लगता है कि आपने करंट अफेयर किसी भी वेबसाइट से, अपने इंस्टीट्यूट से, अपनी एकेडमी से कवर कर लिए, तो एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लो। तो एमसीक्यू आपको डेली 10 एमसीक्यू करंट अफेयर के यहाँ बने हुए आ जाते हैं। इस साल करंट अफेयर टफ आया तो हमने अपनी अप्रोच को स्टेटमेंट वाइज करंट अफेयर में लेके जाएंगे, स्टैंडर्ड थोड़ा यूपीएससी की तरफ फॉलो करेंगे क्योंकि करंट अब टफ आने लग गए हैं। ऑलराइट, तो इस तरीके से ये हमारी सारी होलिस्टिक अप्रोच है जिसको आप फॉलो कर सकते हो। यूट्यूब के ऊपर आशीष सर रोज शाम को साढ़े छह बजे लाइव प्रीलिम्स के करंट अफेयर पढ़ाते हैं, रोज शाम को साढ़े छह बजे। इन करंट अफेयर को भी आप फॉलो कर सकते हैं। ऑलराइट, लास्ट है कि अगर हमें लगता है कि थोड़ा सा किसी टॉपर की स्ट्रैटेजी सुन लेते हैं, जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी एक बार देख लेते हैं कि उन्होंने किस तरीके से तैयारी करी है, तो एक प्लेलिस्ट है हमारे यूट्यूब के ऊपर जिसका नाम है टॉपर्स इंटरव्यू एंड स्ट्रैटेजी। तो इससे आपको पता चलेगा कि कोई भी टॉपर है, जैसे मोहित शुक्ला है, इन्होंने जॉब के साथ रहते हुए इस एग्जाम को क्वालिफाई किया, ऑलरेडी एसडीओ थे। ओशिन, इसने हमारे पास आके यहाँ पे तैयारी करी थी, इसके इंटरव्यू देख सकते हो। डीएसपी अभिलक्ष जोशी का देख सकते हो आप, अपराजिता का देख सकते हैं, उन्होंने अपने तरीके से तैयारी करी है। रैंक वन 2017 में इनकी रैंक वन आई है, आप इनके इंटरव्यू, इनके तरीका देख सकते हो। आप शिखा का लास्ट ईयर रैंक फोर आई है धर्मशाला से, इसके इंटरव्यू देख सकते हो। तो ऐसे मल्टीपल एस्पिरेंट हैं, मल्टीपल सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं जिनके इंटरव्यू से आप बेनिफिट उठा सकते हो इस पूरी प्रिपरेशन का। ऑलराइट, तो this batch is going to start on twentieth of October. इसके रिगार्डिंग कोई भी समस्या है आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। अदरवाइज इस वीडियो को देखोगे तो you will have a fairly good idea कि एग्जाम को प्रिपेयर कैसे करना है, चाहे हमारे साथ या कहीं पर हो, you will have a clarity of thought exam को प्रिपेयर ऐसे किया जाता है। ऑलराइट, चलो thanks a lot.